राष्ट्रोन्नति के पथ पर नित्य प्रेरणा। एक दिन, एक पृष्ठ, एक विचार। श्री गुरुजी समग्र बारह खंडों का संक्षिप्त रूप। भारतीय विचार साधना पुणे द्वारा प्रकाशित किया गया है। मैं डॉक्टर श्रीमती स्वाति सदानंद गोडबोले इन विचारों के एक पृष्ठ को प्रतिदिन वाचन के माध्यम से आप तक पहुँचाने का प्रयास कर रही हूँ। यह प्रकाशित विचार हमें प्रतिदिन प्रेरणा देते रहेंगे। आज दिनांक 29 अक्टूबर का विचार, रक्षाबंधन का संदेश। राष्ट्र का चैतन्य जागृत करना हमारी उपासना है। पौरुष से भरा हुआ, स्नेह के सूत्र में बद्ध, अभेद्य संगठित जीवन आसेतु हिमाचल खड़ा करना है। एकात्मता का आह्वान कर मानव के सांस्कृतिक जीवन में उत्क्रांति करते हुए व्यक्ति के व्यक्तित्व को समष्टि में विलीन कर श्रेष्ठतम मानव जीवन का विकास करने वाला यह रक्षाबंधन का दिन है। इसके संदेश को ध्यान में रखकर अपने वैयक्तिक जीवन को चलाते हुए राष्ट्रीय जीवन और मानवता के उत्क्रांतिपूर्ण कार्य में यत्किंचित भी कमी न रहे, यह निश्चय कर कदम कदम आगे बढ़ते जाएं। अपने संघ का कार्य संगठन का है। संगठन यानी संपूर्ण समाज को एक सूत्र में गूंथना। एक ही उपास्य की पूजा करने के संबंध में एक संत ने कहा है कि जात पात पूछे ना कोई, हरि को भजे सो हरि का होई। इस सूत्र से किसी व्यक्ति के संबंध में कोई भी विपरीत भाव मन में न रखते हुए कि वह कौन सी भाषा बोलने वाला है, वह कहाँ तक पढ़ा है, वह किस पद पर है, उसकी आर्थिक स्थिति कैसी है अथवा वह शहरी है या देहाती, सबके बीच अपना काम करे। इस भूमि में अति प्राचीन काल से संपूर्ण समाज को विराट पुरुष के रूप में हमारे सामने रखा गया। प्रत्येक व्यक्ति उस विराट शरीर का एक छोटा सा अंश है। मनुष्य का शरीर छोटी-छोटी अगणित जीव पेशियों, सेल्स से बना हुआ है। उन अवयवों को एक सूत्र में परिचालित करने वाली एक चैतन्य शक्ति शरीर की अस्मिता है। उसी के कारण सारे अवयव शरीर की भलाई की दृष्टि से कार्य करते हैं। इसी के कारण शरीर सुदृढ़, सुव्यवस्थित एवं जीवमान दिखाई देता है। समाज रूपी शरीर की अवस्था भी उसी प्रकार है। समाज का प्रत्येक व्यक्ति उन जीव पेशियों और अवयवों के समान संपूर्ण समाज शरीर का अविच्छिन्न अविभाज्य अंग स्वरूप रहकर समाज शरीर की सेवा के लिए सर्वस्वार्पण की भावना से युक्त होकर प्रयत्नशील रहे, तभी समाज उत्कृष्ट रूप से चल सकता है। रक्षाबंधन के पवित्र पर्व पर यही बात ध्यान में रखकर मन में निश्चय करें कि स्नेह की सच्ची अनुभूति लेकर कंधे से कंधा मिलाकर अपने में वास्तविक बंधुता का भाव उत्पन्न कर शुद्ध पवित्र एकात्म जीवन उत्पन्न करेंगे। यही आज के पुण्य पर्व पर आप सबके लिए आह्वान तथा संदेश है। इसको ठीक प्रकार से समझकर समूचे भारत को अपने अंदर समाविष्ट कर प्रबल और महान बनाने का प्रयत्न करने के लिए हम सब आगे बढ़े। अरुण केतु को साक्षी रखकर निश्चय वाणी आज गरज कर। अरुण केतु को साक्षी रखकर निश्चय वाणी आज गरज कर शुभकृति का यह मंगल अवसर, शुभकृति का यह मंगल अवसर, निष्ठाएँ मन में रहे चिरंतन, निष्ठाएँ मन में रहे चिरंतन। भारत माता की जय। वंदे मातरम।